Welcome back. इस वीडियो में हम जानेंगे day book के बारे में। जैसा कि पिछले वीडियो में आपको मैंने बताया था ट्रायल बैलेंस वाले वीडियो में कि day book काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारे रिपोर्टिंग का। Day book में आप ये देख सकते हैं कि किसी खास दिन में हमने कौन-कौन से एंट्रीज करी है, कितनी एंट्रीज करी है, या अगर हम इसमें डेट में जाकर स्पेस दबा दें तो इस पीरियड में इस कंपनी में जितने भी ट्रांजैक्शन हुए हैं, चाहे वो किसी भी वाउचर से रिलेटेड हो, चाहे वो इन्वेंट्री ट्रांजैक्शन हो, चाहे वो अकाउंटिंग वाउचर्स हो, सभी के सभी को आप एक जगह देख सकते हैं। tally mein day book में जाने के बहुत सारे तरीके हैं। पहला तरीका जो प्राइम में न्यू दिया गया है वो यहाँ पर day book दिया गया है, चूंकि के हाईलाइटेड हम सीधा के भी प्रेस कर सकते हैं। इसके अलावा D D, D for display and D for day book में भी जा सकते हैं। इसके अलावा आप गो टू में जाके भी day book लिख सकते हैं, या आप देख सकते हैं कि इसमें day book आपको यहाँ पे दिखा रहा है। तीनों में से किसी भी तरीके से जाएं, day book वही है और उसका यूज भी वही है। Day book में डेट से हम किसी खास डेट की day book को देख सकते हैं, और अगर हम एक से अधिक डेट की देखना चाहें तो हम पीरियड में जा सकते हैं। अल्ट एफ टू में जाकर हम ये सेट कर सकते हैं कि हमें किस पीरियड की day book को देखना है। सो ये हमने फरवरी से मार्च की day book के लिए यहाँ पर पीरियड चेंज किया है। आप देख सकते हैं कि पीरियड का यहाँ पर कोई शॉर्टकट नहीं दिखाया गया है, सो आप इसको याद रख सकते हैं अल्ट एफ टू, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको पूरी एंट्रीज देखनी है अपने फाइनेंशियल ईयर की तो यहाँ स्पेस दबा के एंटर कर सकते हैं। कंपनी से आप ये चेंज कर सकते हैं कि अभी जैसे आप टेक्नो ट्रेडर्स का day book देख रहे हैं, आप किसी और कंपनी का देखना चाहें तो सेलेक्ट कंपनी में जाके वो कंपनी आप चुनकर उसका भी day book देख सकते हैं। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं सभी तरह के वाउचर्स आपके सामने आ रहे हैं। आप अगर किसी खास वाउचर को देखना चाहते हैं तो वाउचर टाइप में जाइए, लाइक मुझे कॉन्ट्रा देखना है तो मैं कॉन्ट्रा में जा सकता हूँ और सभी कॉन्ट्रा वाउचर्स हमारे सामने हैं। इसी तरह से अगर आपको सेल्स में जाना है तो यू कैन सेलेक्ट सेल्स और ये जितने भी सेल्स एंट्रीज हुई है इस पीरियड में वो आपके सामने दिखाएगा विद टोटल अमाउंट। फिर अगर आप शो प्रॉफिट में जाते हैं तो आप प्रॉफिट्स भी देख सकते हैं, जो भी आपने इसके ट्रांजैक्शन वैल्यू एंड ऑल आपको यहाँ पर दिखाता है। कॉल्यूमनर से आप कॉलम ले सकते हैं अलग-अलग चीज़ों के, लाइक अगर आपको पार्टी एड्रेस का एक अलग कॉलम चाहिए, वाउचर टाइप का एक अलग कॉलम चाहिए, वाउचर नंबर, जिन चीज़ों का आपको कॉलम चाहिए वो कॉलम को आप लेंगे, यस करेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि वो हर चीज़ कॉलम में बट गई है। आप चाहें तो इसे सब प्रिंट भी कर सकते हैं या किसी को भेज सकते हैं। यह कॉलमनर एनालिसिस में काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। जैसे आप देख सकते हैं, आपको ये अगर पता करना हो टोटल वैल्यू कितनी है, ग्रॉस टोटल कितना है, उसमें सेल्स कितना का हुआ था, फ्रेट में हमने कितना पे किया, टोटल पैकेजिंग एक्सपेंस में कितना पे किया, तो अगर इस तरह से अलग अलग करके हम देखना चाहते हैं डिटेल्स तो कॉलमनर इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। चेंज व्यू में जाकर आप पोस्ट डेटेड ट्रांजैक्शंस को भी देख सकते हैं, जिनके बारे में हम आगे पढ़ने वाले हैं। कॉन्फ़िगरेशन में जाने पर आपके पास कुछ ऑप्शंस आते हैं, लाइक शो नरेशंस। इससे आप नरेशंस को जहां जहां नरेशंस अवेलेबल हैं उनको भी देख सकते हैं। कंडेंस की जगह डिटेल में जाने पर कुछ ऑप्शंस और आपके पास आ जाएंगे, लाइक इन्वेंट्री ट्रांजैक्शन को अगर आपको देखना है तो, मोड ऑफ पेमेंट देखना है तो, या स्टॉक आइटम में अगर आपने डिस्क्रिप्शन डाला है उसको भी देखना हो तो, या बैंकिंग डिटेल देखनी हो तो, जो भी चीज़ आपको देखनी हो आप उसे यहाँ से एक्टिवेट कर लेंगे। साथ में अगर आप ये देखना चाहें किस यूजर ने इसे एंट्री की है या अल्टर किया है तो इसे यहाँ से यस कर लेंगे। एक से अधिक यूजर बनाने के बारे में हम टैली एडवांस में पढ़ेंगे, तभी इस ऑप्शन को आप प्रॉपर समझ पाएंगे। और डिस्प्ले लेजर्स, स्टॉक आइटम, इन सब के बारे में आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। इसके अलावा कुछ ऐसे ऑप्शंस भी हैं जो आपको सामने में नहीं दिख रहे, लेकिन वो काफ़ी यूजफुल हैं। लाइक अगर आप एक से अधिक एंट्री को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो अपने कीबोर्ड से स्पेस बटन को दबा सकते हैं। तो स्पेस का यूज हम क्यों करते हैं? सेलेक्ट करने के लिए। एक से अधिक एंट्रीज, यानी कि अभी एक साथ अगर सारी एंट्रीज को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं जितनी भी दी गई है, तो कंट्रोल के साथ स्पेस दबाइए। वापस से डिसलेक्ट करने के लिए कंट्रोल स्पेस, ठीक है, कंट्रोल स्पेस से एक बार सेलेक्ट होगा और एक बार डिसलेक्ट हो जाएगा। अगर आप किसी एंट्री को कैंसिल करना चाहते हैं, कैंसिल से क्या होगा, ये वाउचर नहीं हटेगा। जैसे आप देख रहे हैं इस वाउचर में अगर मैं इसको कैंसिल करता हूं अल्ट एक्स से, क्या शॉर्टकट है इसका, अल्ट एक्स से, तो वाउचर वही है, बस इसकी एंट्री उड़ गई। अगर आपने इसमें कोई नरेशन डाला होगा तो नरेशन भी आपके सामने यहाँ पे रहेगा। वहीं अगर मैं किसी को डिलीट करता हूँ, लाइक अगर मैं इसको डिलीट करता हूँ थर्टी सिक्स थाउजेंड को, तो देखिएगा जैसे मैं इसको डिलीट करूंगा टू थाउजेंड की एंट्री का वाउचर चेंज होके पांच हो जाएगा। अल्ट डी देख सकते हैं। सो डिलीट अल्ट डी और कैंसिल अल्ट एक्स में ये अंतर होता है कि डिलीट से कंप्लीट वाउचर ही डिलीट हो जाता है, जबकि कैंसिल से वो वाउचर वहीं का वहीं रहता है, बस उसके अंदर की जो एंट्रीज है वो डिलीट हो जाती है एक्सेप्ट नरेशन। वहीं अगर आपको एक से अधिक एंट्रीज को एक साथ कैंसिल या डिलीट करना हो तो पहले उन्हें सेलेक्ट करें और अल्ट डी से डिलीट या अल्ट एक्स से कैंसिल जैसा आप करना चाहें कर सकते हैं। आप देख सकते हैं एक से अधिक एंट्री जो है एक बार में कैंसिल हो गई। याद रखें कि यहाँ अंडो नहीं होता, दैट मीन्स जो आपने कैंसिल कर दिया, डिलीट कर दिया, आप उसे वापस से नहीं ला सकते, आपको फिर से वो एंट्री करनी पड़ेगी। अब अगर 2 जनवरी में आपको कोई एंट्री पास करनी है, आप कोई एंट्री पास करना चाहते हैं तो आप यूज करेंगे alt I, I for insert. Alt I press करते ही आपको ऑप्शन आ जाता है एंट्री करने का। जरूरी नहीं है कि आप रिसिप्ट में ही एंट्री करेंगे, आपके पास वाउचर ऑप्शंस हैं। आप जिस वाउचर में, जिस डेट में जो भी एंट्री करना चाहें वो कर सकते हैं। लाइक मैं परचेज में एक एंट्री करना चाहता हूँ तो आप ये एंट्री कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि ये जो एम्स्टर्डम की एंट्री आपने करी है वो यहाँ आपके पास सेव हो गई 1 जनवरी में। इसी तरह से अगर आप एंट्रीज को रिमूव करना चाहते हैं, डिलीट नहीं रिमूव, लाइक मैं कंट्रोल आर से अगर इसे यहाँ से हटाता हूँ तो देखिए एंट्री यहाँ से हटती जा रही है। ये एंट्री डिलीट नहीं हुई है बल्कि डिस्प्ले से हटी है। इसे आप वापस ला सकते हैं किसके यूज से, कंट्रोल यू से। देख सकते हैं कंट्रोल यू से सारी एंट्री एक एक करके वापस आ रही है। तो कंट्रोल आर से आप इसे रिमूव कर सकते हैं, जहां भी कर्सर होगा वो एंट्री सामने डिस्प्ले से हट जाएगी और कंट्रोल यू से वापस आप उसे ला सकते हैं। सो कंट्रोल आर रिमूव करने के लिए और कंट्रोल यू वापस लाने के लिए यूज किया जा सकता है। सो ये कुछ ऑप्शंस थे day book में जिन्हें आप यूज कर सकते हैं। Day book में किसी भी एंट्री में अगर आप जाते हैं तो आप देख सकते हैं आप सीधे एंट्री लेवल पे पहुंच जाएंगे और वहां आप जो भी चेंजेस करना चाहें कर सकते हैं। अभी जो ऑप्शंस मैंने आपको बताए, डिलीट है, कैंसिल है, इंसर्ट है, रिमूव है, ये सभी हर जगह काम करते हैं। लाइक अगर मैं अभी किसी पार्टी के लेजर में चला जाता हूं तो भी आप इसे अल्ट डी से डिलीट कर सकते हैं, अल्ट एक्स से कैंसिल कर सकते हैं। देखिए आप यहाँ सब लिख रहा है। आप सेलेक्ट डिसेलेक्ट भी कर सकते हैं, आप इसे कंट्रोल आर से रिमूव कर सकते हैं, कंट्रोल यू से वापस ला सकते हैं। तो ये जो ऑप्शंस मैंने आपको बताए ये जरूरी नहीं है कि सिर्फ day book में ही काम करेंगे, बल्कि कहीं भी अगर एंट्रीज के लिस्ट है तो आप इसे वहां यूज कर सकते हैं। सो, इसी के साथ day book का ये हमारा वीडियो खत्म होता है। अगले वीडियो में हम जानेंगे अगले वीडियो में हम जानेंगे अकाउंट बुक्स और स्टेटमेंट के बारे में। तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।